कार वरसल बे स्वागताब सभीका हर्श पपर है मिनना और ही एक निम वीडियो इस वीडियो में हम बात करेंगे 2020 वाली महिंद्रा स्कॉर्पियो के बार में जो कि इंडिया में कई महिनों से टेस्ट हो रही है उसके कई सारे डेंडर्स आ रहे हैं और अब थोड़े बाद इस गारी के बार में ओफिशिल इंफरमेशन पथा है तो आज की वीडियो में 2020 वाली महिंद्रा स्कॉर्पियो के बारे में बात करेंगे और इसके रिडिया में launch के बार में उसके फीचर्स के बार में उसके pricing के बार में और बाकि उसकी specifications के बार में बात करेंगे और बाकि यहां मुझा ते है कि आपको जो महिंदरा की Scorpio है वो एक अच्छी गाड़ी लग रही है और क्या आप इसका 2020 वला वर्जिन खरीना पसंद करेंगे तो इस वीडियो देखते रहे 2020 वाली महिंदरा स्कॉर्पियों के बार में जानने के लिए तो जयसे कि जो महिंदरा वो एक इंडियान का ब्रैन्ड है जो कि इंडिया मेंगाप फेमस है और इंडिया में मेंटली SUV's बनाते हैं 5-seatra 7-seatra SUV's बनाते है और भली अगर आब इनकी स्कॉर्पियो देखे बलिए अगर आब इनकी बलेरो देखे XUV3W देखे तो इंडिया में काफी इमस गाडिया है काफी अच्छे फीचर के साथ आती है और काफी अच्छा बिक्ती है और इनके वनों तो मोस आईकॉनिंग गाडियों में से एक गाड़ी है वो है महिंदर्या की स्कॉर्पियो जो कि एक 7-seater off-roader car या फिर एक 7-seater SUV है जो कि इंडिया में राउंड 23 के राउंड आई थी और तब से इंडिया में काफी अच्छा बिक्ती और अपने सेग्मेंट की बेसिलिंग कार है तो जो मेंट पॉइंट है इसके वाईसे स्कॉर्पियो बिक्ती है वो है उसकी जो आप अगर उसके looks देखे उसका bold design अगर आप देखे जो कि अपने सेग्मेंट में किसी बहुर गाड़ी से match नहीं करता और यही खास feature है Scorpio के बारे में जो कि उसे इंडिया में काफी अची sales growth दिलाता है जब से महिंदर स्कॉर्पियो इंडिया में लाँच हुई है तब से काफी ज़ाद आप देखे तो इसके generations नहीं आई है तब से कुछ same platform इस गाड़ी में यूज किया जा रहा है और उसे में थोड़ी बहुत अप्ग्रेडिशन डालके थोड़ी बहुत उसमें जो strengthening करके उसकी security बढ़ा के उसे अब तक बेचा जा रहा है और तब ही लोग इस गाड़ी को पसंद करते क्योंकि इसमें आपको वो old school feel मिलते है इसके driving में इसके performance में इसकी interior में और तब ही काफी अच्छा बिक्ती है तो अब expected है कि 2020 में महिंद्र एक नए विली Scorpio इंडिया में लाँच करेंगे जो नए विली Scorpio होगी वो एक monocoque platform में based होगी जो पहली वाली है या फिर अभी जो फिलाल बिक्ती है वो एक body on ladder frame SUV है लेकिन जो नए वाली होगी 2020 वाली होगी तो ये जो गाड़ी expected है कि इंडिया में अगर ये launch होगी तो इंडिया में 2020 के auto x book around launch होगी ये फिर unveil हो जाएगी इंडिया में क्योंकि कई महिने से इस गाड़ी की जो camouflage cover testing वगरा भी चल रही है और बाकि rumors वगरा भी आ रहे है कि 2020 में गाड़ी इंडिया में launch हो जाएगी तो जो अगर आप main focus देगे Scorpio का 2020 वाली का वो ये है कि इस गाड़ी में आपको जो comfort मिलेगा और जो features मिलेंगे आपको पहली वाली गाड़ी से काफी जादा अच्छे मिलेंगे काफी जादा भी बिलेंगे और जो नई वाली Scorpio होगी वो पहले से लंबी भी होगी और बाकी जो height होगी थोड़ी कम होगी और चोड़ी भी होगी पहले से जादा ताकि इस गाड़ी की जो interior space है वो भढ़ जाए leg space भढ़ जाए और असानी से आप 5-7 लोगों को इसमें बिठा पाए नई वाली Scorpio उसमें आपको expected है कि एक diesel का engine मिलेगा जो के 2.0 liter का BA6 diesel engine जो की हो सकता है Fiat Chrysler Group का engine हो या फिर हो सकता है कि महिंदरा आपना खुदी का एक नय engine develop करें जिसमें आपको round 150 horsepower मिलेगी 350 nm के round आपको talk मिलेगा और बाकी यह वाला जो एंजिन हों का पहले स्यादा काफी refined होगा काफी पहले स्यादा स्मूद भी होगा और जैसे की basic engine है तो इसकी fuel economy होगी fuel emissions होगी वो भी आपको काफी अच्छे मिलेंगी और बाकि आप transmission में देखे तो आपको मैनल का भी option मिलेगा यह of course और automatic का भी आपको option मिलेगा फिर जो एक चेंज है जो की expected है कि जो नई वाली Scorpion में आएगा वो यह है कि जैसे कि अगर आप फिलाल वाली Scorpion देखे तो इसमें अगर आप 3rd row of seats देखे तो इसमें क्या आपको मिलता है कि 2 separate seats मिलती है आपको जो की एक दूसरे को facing वाली seats मिलती है मैं आपको photo दिखा ही रहा हूँगा आप देख सकते है लेकिन जो नई वाली Scorpion होगी इसमें expected है कि आपको एक SUV 5W जैसी seat मिलेगी जो की एक normal एक लंबी seat होगी जो की पुड़ी चौड़ी होगी और उसे आप एक साथ ही आप भीटा भी सकते है मतलब अगर आपको fold करनी है आप कर सकते है और अगर आपको खोलनी है तो तब भी आप खोल सकते है और इससे क्यों होगी गाड़ी की जो practicality है वो भी जादा भढ़ जाएगी और proper 7-seater गाड़ी है बन जाएगी तो अगर आप और expected features के बारे में बात करें जो कि नएवली Scorpion में आएंगे तो वो expected है कि आपको sunroof तो मिलेगी क्योंकि इस वाले segment में इस वाली price range में हम कई सारी गाड़ी आ चुकी है जो कि sunroof के इलावा भी काफी सारी features offer करती है पर इसमें आपको आठ इंस से offer का आपको information screen आपको मिलेगा जिसमें आपको सारी connectivity's आपको मिलेगी पर इसमें आपको leather interior मिलेगा उसके बाद ABS प्रेंट आपको मिलेगा front and rear parking sensors आपको मिलेगी LED headlets आपको मिलेगी tillers आपको मिलेगी और जो overall fit and finish होगी पहले से काफी अच्छी होगी तो कि अगर आप इस सेग्मेंट में देखे भले अगर आप Hyundai Crater देखे भले अगर आप MG Hector देखे भले अगर आप Kia Seltos देखे तो उन गाडियों की fit and finish है वो Scorpio से काफी ज़दा अच्छी है काफी ज़दा अच्छी quality की गाड़ी है उन गाड़ीों से अगर महिंद्रा को अपनी गाड़ी को compete करना है तो इसलिए उन्हें अपनी गाड़ी की fit and finish है वो भी बढ़ाने पड़ेगी और बाकि जो quality of materials है वो भी उन्हें बढ़ाने पड़ेंगी अगर आप इस गाड़ी की safety features के बारे में बात करें तो इसमें आपको six air bags मिलेंगे ABS प्लस EBD आपको मिलेगा हिल डिसेंड कंट्रोल आपको मिलेगा हिल hold assists आपको मिलेगा और बाकि जैसे कि अभी वाल इसको और भी आपको four by four capability इसके साथ मिलती है तो यह वली भी आपको मिलेंगे जिसमें आपको differential locks भी मिलेंगे तो बाकि अगर आप इस गाड़ी की जो प्री booking वह स्टार्ट होगी और उसके बाद प्री बूकिंग के अबद इसकी ऑफिसी लाँचिंग होगी और लाँचिंगे बाद ऑफिस्यली कड़ी इंडिया में बिकने लग जाएगी तो गाड़ी का प्राइस के बारें बात करें तो expected है कि इस गाड़ी को प्राइज हो कमी पड़ता है इसलिए जो 2020 वाली स्कॉर्पिया वो भी एक्सपेक्टेड है कि काफी कम प्राइस के साथ ही लॉंच होगी ताकि इस गाड़ी यह जो गाड़ी कंपीट कर भाए दूसरी गाड़ियों से तो अगर आप इसके प्राइस के बारे इम बात करें तो प्राइस एक्सप अगर आप टाटा सफारी देखे तो वो सारी गाड़ियों का भी इसके राउंड ही है प्राइस तो बाकिया मुझे देए कि आपको जो 2020 वाली पहिंदरा स्कॉर्पियो है उसके फीचर के साब से एक अच्छी आड़ी लग रही है और जब यह इंडिया में लॉंच होगी कि आप उसे खरीना पसंद करेंगे और थैंक यू वीडियो देखने के लिए